छोटे पौधों को जाकते हुई देखू राजा, अरे रुको, तुम उस छोटे से पौधे पर पाउं रख दोगे क्या हुआ पास? क्या बात है? चीनू, मीनू, जल्दी आओ, देखो तो कितना छोटा पौधा है हाँ, यह तुब बड़ा प्यारा है, चलो, इसे पानी देते हैं, तब यह बड़ा होगा अरे, यह क्या कर रहे हो बास? बंद करो यह सब मीनू, मदद करो, मैं तो चीनू की किताब पर पानी डाल रहा था, ताकि यह भी बड़ी हो जाए कोई बात नहीं, चीनू, बस को पता नहीं है, बस चीनू से माफी मांगो मुझे माफ कर दो, चीनू, मैं चाहता हूँ कि यह किताब भी बड़े बास यह किताब नहीं बढ़ सकती, इसमें बोधों, इंसानों या जानवरों की तरह जान नहीं होती यह नहीं बढ़ेगी, लेकिन क्यों? क्योंकि यह निर्जीव वस्तु है, मीरी किताब, यह बाल्टी, यह खातनल, सब निर्चीव चीजें हैं, इनमें चान नहीं है इसलिए यह बड़े नहीं होते, देखो, किताब कीली हो गई गल्ती हो गई चीजें, मुझे क्या पता? कोई बात नहीं, मैं इसे सुखा दूँगा, तब तो तुम्हारा बसता मेज यह पानी की बोतल यह सब नहीं बढ़ते? हाँ बस, सिर्फ पौधी, मनश्य और जानवर ही सजीव होते हैं, इसलिए यह बढ़ते हैं मीनू, तो क्या मैं सजीव हूँ? मैं भी बढ़ा हो जाऊंगा? हाँ, तुम सजीव हो और तुम बड़े हो जाऊगे हमें बड़े होने के लिए हवा, पानी और भोजन की जरूरत होती है अच्छा, निर्जीव चीजों को हवा, पानी और भोजन की जरूरत नहीं होती इसलिए इस किताब को पानी नहीं चाहिए हाँ, इसे पानी की जरूरत नहीं है और निर्जीव वस्तों सास भी नहीं ले सकती सिर्फ सजीव ही सास ले सकते हैं मीनू, क्या यह पौधा भी बहुत बड़ा व्रिक्ष बन जाएगा? हाँ, यह बड़ा होकर व्रिक्ष बन जाएगा इन पेडों को देखो, यह बहुत मस्बूत है देखो बास, यह नीम का पेर है और यह बर्गत का यह तो बहुत मोटा है इसे तना कहते हैं लेकिन यह तना इतना पतला क्यों है? कुछ पौधों का तना मस्बूत नहीं होता वे बहुत कमजोर होते हैं इन पौधों को बेल या लता कहते हैं यह उपर चड़ने के लिए सहारा लेते हैं सहारा? हाँ, वे किसी का सहारा ले लेते हैं जैसे कोई डंडा या कोई और पेट वे खुद ही खड़े नहीं हो सकते मुझे पता है सेम के पौधे सहारा लेते हैं और अंगूर के पौधे भी सहारा लेकर बढ़ते हैं तो क्या ये सब लताए हैं? हाँ, ये लताए है अरे राजा तुम ठीक तो हो? उस गुलाब के इतने पास क्यों चले गए? उनमें बहुत नुकीले कांटे हैं हाँ, मैं तो हमेशा गुलाब के पास सावधानी से जाता हूँ हाँ, कुछ पौधों में नुकीले कांटे होते हैं हमें इनका ख्याल रखना चाहिए लेकिन ये गुलाब के पौधे तो बहुत छोटे हैं छोटे पौधूं को जाडी कहते हैं इन गुड़हल और चमेली के पौधों को देखो ये जाडिया है चीनू इधर आओ, ये पौधे हैं तो बहुत छोटे लेकिन इनकी खुश्पू बहुत अच्छी है बस यह पुदीना है पुदीना, धनिया और तुलसे बहुत ही छोटे पौधे हैं इन्हें जड़ी बूटियां कहते हैं कुछ छोटे छोटे पौधे जड़ी बूटी के रूप में दवाई की तरब प्रयोग किये जाते हैं बस तुम्हारी हाथ में क्या है? अरे यह तो पत्ता है लेकिन यह सब अलग-अलग लगते हैं बस पत्ती भी अलग-अलगतर है की होते हैं कुछ बड़े होती है और कुछ छोटे इनका आकार भी अलग होता है सरा इन्हें गौर से देखो मुझे तो बस फूलों से ही काम है मुझे शहद बहुत पसंद है हाँ भई अधिकतर पौधों में फूल खिलते हैं क्या तुम्हें पता है की फूल से ही फल बनता है? फल फूलों से निकलते है? यह तो मुझे पता ही नहीं था तुम तो बस शहद चूसो और भीन बिनाओ अरे राजा के मुझे क्या है? राजा अपना मुझे खोलो और मुझे दिखाओ अरे यह दो एक बीज है बीज फलों के भीतर होते हैं बीज के अंदर एक छूटा सा पौधा चुपा रहता है बीज के अंदर छोटा पौधा वह वहां क्या करता है? मुझे तो नहीं दिख रहा यह अंदर सो रहा है आओ इसे मिटी में बो देते हैं वह बाहर कब आएगा? हाँ हमें इसे सींचना होगा इसके दो और दोस्त भी है सूरज और हवा हवा इसे सांस लेने में मदद करती है और सूरज इसे गर्म रखता है और बढ़ने के लिए इसे पानी भी चाहिए यह देखो यह छोटा पौधा बीच से बाहर आया है धीरे धीरे यह एक बीड बन जाएगा यह क्या है मीनू? वह भी एक बीच है बीच भी कई तरकी होते हैं यह मटर का बीच है छोटा सा और यह आम का बीच है जो की बड़ा है देखो यह मक्के का बीच है और यह सीम का चलो एक खेल खेलते हैं ठीक है अब मैं किसी चीज को छूंगी और तुम्हें यह बताना है की वह सजीव है या निर्जीव? यह तो मज़िदार खेल है सजीव सजीव निर्जीव निर्जीव नहीं बस तुम्हारा जवाब कलत है फूल सजीव होता है दोस्तों अब हम जानते हैं कि सभी सजीव चीजों को बढ़ने के लिए हवा पानी और भोजन की जरूरत होती है सिर्फ सजीव ही सास ले सकते है दोस्तों आप सब भी यह खेल क्यों नहीं खेलते दोस्तों आओ देखते हैं कि हमने आज क्या सीखा प्रश्न और उत्तर बड़े पौधों को क्या कहते हैं पेड या व्रिक्ष छोटी पौधों को क्या कहा जाता है जारिया क्या तुम कुछ जारियों के नाम बता सकते हो गुलाप, चमेली और गुढ़हर कुछ छोटे पौधे जिन्हें दवाईया बनाने के लिए प्रयोग करते हैं उन्हें क्या कहते हैं जड़ी बूटी क्या तुम कुछ जड़ी बूटियों के नाम बता सकते हो पुदीना, धनिया और तुलसी क्या तुम मजबूत तने वाले कुछ व्रिक्षों के नाम बता सकते हो आम कपीर नारियल कपीर नीम कपीर और बर्गत कपीर कमजोर तने वाले पौधों को क्या कहते हैं? बेल या लताएं बीच को पौधा बनने में कौन मदद करता है? पानी, हवा और सूरज पौधें हमें बहुत सी उप्योगी वस्तुएं प्रदान करते हैं क्या तुम कुछ वस्तुओं के नाम बता सकते हो? फल सबजिया अनाज सूत लकडी चाई काफी क्या आपके विद्याले और घर के नज़दी पेड़ हैं? क्या तुम्हें फूल पसंद है? क्या तुम्हें कौन सा फूल सबसे अधिक पसंद है? क्या तुम्हें कौन सा फल सबसे अधिक पसंद है? क्या तुम्हें कोई बीज देखा है? क्या तुम्हें कभी कोई लता या बेल देखी है? क्या तुम्हें क्या तुम्हें बता सकते हो कि ये सजीव हैं या निर्जीव? कुत्ता एक प्रानी है कुत्ता एक सजीव प्रानी है पुस्तक एक वस्तु है पुस्तक एक निर्जीव वस्तु है तितली एक प्रानी है तितली एक सजीव प्रानी है आम का पेड फै आम का पेड सजीव है मेज एक पस्तु है मेज एक निर्जीव वस्तु है घर एक प्रानी है घर एक निर्जीव है कुत्ता एक सजीव प्रानी है पुस्तक एक निर्जीव वस्तु है तितली एक सजीव प्रानी है आम का पेड सजीव है मेज एक निर्जीव वस्तु है घर एक निर्जीव है फिर मिलेंगे अलविदा दोस्तों प्रानी है झाल झाल